हाय एवरीवन, स्वागत है फिर से आपका एक नए वीडियो पर। आइए देखते हैं एपी से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। बोर्ड के एग्जाम में बहुत ही बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो आइए देखते हैं किस तरह से इसको सॉल्व करेंगे, किस तरह से इसके फार्मूला को याद करेंगे। दिया गया है आपका ए वन, यानी कि पहला टर्म दिया गया है, ए वन दिया है दस और ए टू दिया है आपका सात। इसी तरह ए थ्री फोर दिया हुआ है तो उससे मतलब नहीं है, बस हमको दो टर्म चाहिए। फिर हम ए वन ए टू से हम डी फाइंड कर सकते हैं। क्या फार्मूला होता है, तो A two minus A one, यानी कि आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म। तो अब यहाँ पे देखेंगे तो ए टू कितना है आपका दस है और ए वन कितना है आपका सात है, सॉरी ए टू जो है सात है और ए वन कितना है दस है। दोनों को माइनस करेंगे तो माइनस आ जाएगा तीन, यही तो आया ना। अब ध्यान से देखिएगा, यन, यन, यन कितना दिया हुआ है, तो यन इज इक्वल टू दिया हुआ है 30वां पद पूछ रहा है, तो यन इज इक्वल टू तीस दिया हुआ है और A N is equal to पूछ रहा है, कह रहा है कि 30वां पद यानी कि ए थर्टी बताइए, तो A thirty is equal to question mark है, यही दे रहा है इस तरह से। हम देखेंगे तो ए एन वा पद क्या होता है, A N is equal to होता है formula A plus N minus one into D, ये फार्मूला होता है, इसको तो याद कर लीजिए, एकदम दिमाग में बैठा लीजिए। अब देखिए एक एन के जगह पे क्या दे रहा है ना, तो यहाँ ध्यान से देखेंगे तो ए थर्टी दे रहा है इज इक्वल टू ए के जगह पे क्या दे रहा है, तो ये दस दे रहा है, प्लस एन कितना है तो 30वां पद है तीस और माइनस वन, और डी कितना है आपका, तो डी देखिए यहाँ पे माइनस थ्री है, तो माइनस थ्री। बस इसी को सॉल्व करते जाइए, आपका आंसर मिल जाएगा। दस प्लस उनतीस मल्टीप्लाई माइनस थ्री, मल्टीप्लाई कर लीजिए सिंपली इसको, देखेंगे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो दस प्लस माइनस माइनस तीन नवा सत्ताईस, तीन दूनी छः, सात आठ, इसको सॉल्व करेंगे ना तो माइनस सेवेंटी सेवन आएगा। तो यही आपका आंसर है। एपी का यह क्वेश्चन कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। इसी तरह के और भी प्रश्नों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर मैं वीडियो पसंद आया है लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के कुछ नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.